Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे मैं मनाली जाने के लिए बेकरार हूँ, वो तुमसे मिलने के लिए बेकरार है, हम नए घर में शिफ्ट होने के लिए बेकरार हैं, क्या तुम Spoken English सीखने के लिए बेकरार हो। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम किसी के किसी काम को करने के लिए बेकरार या उत्सुक होने के बारे में बात करते हैं, इनको इंग्लिश में हम दो तरीकों से बोलते हैं। एक होता है कीन टू और एक होता है ईगर टू। इन दोनों का ही सेंस हिंदी में के लिए बेकरार या फिर के लिए उत्सुक से किया जाता है। इनको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद कीन टू या फिर ईगर टू, इन दोनों में से कोई एक आता है, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और लास्ट में ऑब्जेक्ट आता है। अगर नेगेटिव सेंटेंस बना रहे हैं तो कीन टू या ईगर टू के पहले मतलब हेल्पिंग वर्ब और कीन टू या ईगर टू के बीच में नॉट आता है। और अगर इंटेरोगेटिव सेंटेंस बना रहे हैं तो सेंटेंस की स्टार्टिंग होती है हेल्पिंग वर्ब से, इसके बाद सब्जेक्ट आता है, इसके बाद कीन टू या ईगर टू, इन दोनों में से कोई एक आता है, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और लास्ट में ऑब्जेक्ट आता है। अगर इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव सेंटेंस है तो हेल्पिंग वर्ब और सब्जेक्ट के बीच में नॉट आता है। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। मैं मनाली जाने के लिए बेकरार हूँ या फिर मैं मनाली जाने के लिए उत्सुक हूँ। I am keen to go to Manali या फिर I am eager to go to Manali. वो तुमसे मिलने के लिए बेकरार है। He is keen to meet you या फिर he is eager to meet you. हम नए घर में शिफ्ट होने के लिए बेकरार हैं। We are keen to shift to a new house या फिर we are eager to shift to a new house. मैं आज स्कूल जाने के लिए बेकरार नहीं हूँ। I am not keen to go to school today या फिर I am not eager to go to school today. वो तुमसे शादी करने के लिए बेकरार नहीं थी। She was not keen to marry you या फिर she was not eager to marry you. वो दोनों यहाँ आने के लिए बेकरार नहीं थे। They both were not keen to come here या फिर they both were not eager to come here. क्या तुम Spoken English सीखने के लिए उत्सुक हो? Are you keen to learn spoken English या फिर are you eager to learn spoken English. क्या वो सब ताजमहल देखने के लिए बेकरार थे? Were they all keen to see the Taj Mahal या फिर were they all eager to see the Taj Mahal. क्या वो अपना बर्थडे मनाने के लिए बेकरार नहीं था? Was not he keen to celebrate his birthday या फिर was not he eager to celebrate his birthday.
क्या वो पार्टी में जाने के लिए बेकरार नहीं है? Is not she keen to go to the party? या फिर is not she eager to go to the party? अब एक सेंटेंस आपके लिए, मैं वो film देखने के लिए बेकरार हूँ या फिर मैं वो film देखने के लिए उत्सुक हूँ। इसको हम english में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।